नमस्तेकार और आज हम खड़े हैं इंडियन टू वील वाइकल के सामने जिसका नाम है बुलक कार्ट 4000 BC में लॉंच हुआ था और ये फर्स जनरेशन आप देख रहे हैं सिर्फ आक्स के साथ दो मॉडल्स आते हैं सिंगल ओक्स जिसकी कीमत है 33,000 रूपीज और डबल ओक्स जिसकी कीमत है 43,000 रूपीज और ये टॉप मॉडल डबल ओक्स वेरियंट आप देख रहे हैं दुनिया की सबसे पहली वाइकल को बुलक कार्ट माना जाता है और ट्रांस्पोटेशन में भी यूज होने वाला दुनिया का सबसे पहला वील भी बुलक कार्ट में यूज किया गया था बुलक कार्ट का सबसे पहला यूज ब्रॉंज एज में सुमेर सिविलाइजेशन ने किया था साउथ मेसोपटामिया में जो आज इराक की जगे में आता है साउधन रशिया और सेंटरल यूरोप में भी पहला बुलक कार्ट को यूज किया गया था आउक्स के गले में रखी हुई है वुडन बीम को योक कहते हैं इस्टाइलिश हॉन्स हैं आउक्स के काओ के मेल को आउक्स या बुल कहते हैं छह साल की उम्र है इन दोनों आउक्स की लगबग 5000 यर्स से यूज हो रही है बुलक कार्ट दुनिया में 5 मिटर लेंथ है 1.5 मिटर हाइट है और लगबग 1000 केजी कर्ब वेट है वन मिटर टर्निंग रेडियस है और 550 mm ग्राउंड क्लिरेंस है बुलक का और यह आउक्स के फुट को हूफ कहते हैं और यह हैं 58 इंच के स्टील वील्स रबर्ड स्टील वील का भी आप्शन मिलता है लाइट ड्यूटी एक्सल है Mechanized Transport के आने की वज़े से बुलक कार्ट की सेल लगबग बंद हो गई है दुनिया में पुनाने जमाने में ट्रैवलिंग और सामान ले जाने के लिए यूज होती थी बुलक कार्ट बढ़ाच सिर्फ सामान उठाने के लिए ही बुलक कार्ट को यूज किया जाता है और वो भी सिर्फ गाउं में शहर में इसका यूज काफी कम हो गया है बुलक कार्ट को हिंदी में बैल गाड़ी भी कहते हैं कार्ट में ड्राइवर और पैसेंजर आगे बैठते हैं और पीछे लोड रखा जाता है आज लगबग 1 करोड 30 लैक बुलक कार्ट हैं इंडिया में ज्यादा स्पीड और ग्लेमर के लिए ऑक्स की जगे हॉर्स भी यूज किये जाने लगे है एक एवरेज आउक्स या बैल की प्राइज 10,000 रुपीज होती है और पीछे लगी गाड़ी की प्राइज लगबग है 23,000 रुपीज दस जिन में एक बार नहराना पड़ता है बैल को बरसाद में एक्स्ट्रा केर करनी पड़ती है आउक्स की वो बिमार पड़ जाते है डबल आउक्स काट की है 1 होर्स पावर, 2 NM टॉर्क, 25 किलमेटर पर आर्टॉस स्पीड और 4 आर का एवरेज मिलेगा 5 केजी के चारा खिलाने से एक किलो के चारे की कीमत है 12 रुपीज जिसमें तेल, बांट, चूनी, पीना और दाना भी मिलाए जाता है दो आउक्स को आउक्सन कहते हैं बोवी ने बायोलोजिकल सब फैमली में आती है आउक्स काउ के ही मेल पार्ट को आउक्स कहते है हिंदी में ज़्यादा तक बैल गाड़ी कहा जाता है और यह बूट स्पेस यहाँ आप रख सकते हैं 500 केजी तक का सामान और ऐसा देखता है डैशबोर्ड वोडन फिनिश है पूरी आई अंदर चलते हैं और राइड का फील लेकर देखते हैं बुलकार्ट में बैठना भी अपने आप में एक टास्क है काफी रफ राइड है बुलकार्ट की एक एक एंशियंट पुराने जमानी की फील आती है बुलकार्ट राइडिंग में तो यह है ट्रांस्पोर्ट में यूस की जाने वाली बुलकार्ट या बैल गाड़ी और यह है बुलकार्ट का स्पोर्ट्स वर्जन यह रेसिंग आउक्स आप देख रहे है यह सिर्फ रेसिंग में यूज होती है इनकी टॉफ स्पीड है लगबग 55 किलोमेटर पर आर इस बड़े वाइट आउक्स की हाइट भी है लगबग 6 फीट इन एक रेसिंग हॉक्स की प्राइज है लगबग 70,000 रुपीज यह रेसिंग कार्ट है लगबग 17,000 रुपीज की जो पंजाब से बनवाई जाती है कई अलग अलग ताइब की कार्ट लगा सकते हैं आप रेसिंग के लिए काफी पावर्फुल आउक्स हैं यह इन आउक्स की डाइट भी बड़ी हैवी होती है यह खाते है रोज 5 kg दाना चना 150 ग्राम बदाम 300 ग्राम घी और 250 ग्राम टेल पीते हैं यह रोज एक महिने की लगबग 40,000 रुपीज की मिनिमम मेंटेनेंस है इन दोनों रेसिंग आउक्स की रेगुलर ट्रेनिंग और मेंटेनेंस इन आउक्स के लिए काफी इंपोर्टेंट है हर दो दिन में इनको 2 km तक दोड़ाना पड़ता है और एक किलोमेटर की वॉक इनको रोज करानी पड़ती है ये सिर्फ एक गंटा रोज मेहनत करते हैं उसके बाद पूरे दिन आराम करते हैं ये आउक्स सिर्फ रेसिंग के लिए ही यूज होते हैं सामान ले जाना जैसा कोई भी काम इनसे नहीं कराये जाता है लगबग 45 एवार्ड्स आज तक ये जीत चुके हैं जिसमें शामिल है एक नैनो कार, मोटरसाइकल, टीवी और कई कैश रिवार्ड्स इनकी एज अभी 3 साल है और लगबग 13 तक की एज तक ये रेस कर सकते हैं ये 13 इंच के स्टील वील्स लगबग 6 फीट की हाइट है इन आक्स की तो कैसे लगए आपको ये रेसिंग आक्स और बुलक कार्ट हमें कमेंट्स में बताईए तैंक यू स्टी स्बिस्एंड़ स्टी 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 कैसे ू स्टी झाल झाल